हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 7 जून से लेकर 13 जून तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, आप उसके अकॉर्डिंग भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक देखते आए हैं, सुनते आए हैं, पढ़ते आए हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Sagittarius, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज़ हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं queen of swords and dog far away. Queen of swords का कार्ड कहता है कि इस वीक छोटे मोटे चैलेंजेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकते हैं, लेकिन आप बहुत ही क्लैरिटी के साथ सबको डील कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेके कॉन्फिडेंटली और एसर्टिवली अगेन मैं कहूँगी हर चीज़ को डील कर रहे हैं। और पीछे किसी भी चीज़ को लेके कन्फ्यूजन था या आपको समझ नहीं आ रहा था कि कैसे आप चीज़ों को डील करें, या फिर आप कुछ चीज़ों को लेके इमोशनल हो रहे थे, थोड़ा सा आप लो फील कर रहे थे या फिर किसी चीज़ से अटैच हो रहे थे, उससे रिलेटेड भी एक बेटर एनर्जीज इस वीक दिख रही हैं। अगेन मैं कहूँगी कि उस कन्फ्यूजन से रिलेटेड एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है और कहीं आप बहुत ही अनबायस्ड होके बहुत ही डिटैचमेंट के साथ हर चीज़ को डील कर रहे हैं। एक प्रोफेशनलिज्म इस वीक आपकी प्रोफेशनल लाइफ में दिख रहा है, या फिर मैं कहूँगी कि बहुत ही एक प्रोफेशनल एटीट्यूड आपका दिख रहा है हर चीज़ों को डील करने के लिए। और देखिए प्रोफेशनल लाइफ में ये ज़रूरी भी होता है, जब हम इमोशनल हो जाते हैं चीज़ों को लेके, स्पेशली अपनी प्रोफेशनल लाइफ में, तभी कहीं इश्यूज़ और मसले भी होते हैं। और जब हम एक प्रोफेशनल एटीट्यूड रखते हैं तो खुद ब खुद ही काफ़ी सारी चीज़ें सॉल्व हो जाती हैं या फिर रिजॉल्व हो जाती हैं। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी दिख रहा है। एंड डॉग फार अवे का कार्ड कहता है distant friend is thinking of you. तो कोई दोस्त जो आपसे बहुत दूर है इस वीक कहीं आपके बारे में वो सोच रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं कॉन्फ्लिक्ट एंड बोट। तो देखिए कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि इस वीक कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज रह सकती हैं। कुछ लोगों के लिए इंटरनल हो सकता है जहाँ पे किसी चीज़ को लेके एक दुविधा, एक कन्फ्यूजन आपके माइंड में चल रही है और कुछ लोगों के लिए एक्सटर्नल हो सकता है, किसी सिचुएशन, किसी सर्कमस्टांस की वजह से हो सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप जो भी कर रहे हैं आपको एक स्मूथ गोइंग नहीं मिल रही, छोटे मोटे इश्यूज़ या मसले रह रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए जो भी लोग आपके आसपास हैं, आपके पर्सनल फ्रंट में, उनसे कहीं आर्ग्यूमेंट्स हो रही हैं या उनके साथ एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज़ हैं। तो देखिए Sagittarius, मैं आपको यही बोलूँगी कि जो भी डिस्कशन आप अपने लव्ड वन से कर रहे हैं और आपको लगता है कि भाई ये आर्ग्यूमेंट की तरफ जा रहा है, तो उसको आप तुरंत चेक करके करेक्ट कर लें, क्योंकि ये वीकली एनर्जीज़ हैं, नया वीक नई एनर्जीज़ लेकर आएगा और ख़ुद ब खुद चीज़ें किसी लेवल पे ठीक हो जाएंगी। तो इस वीक आपने थोड़ा सा ख्याल रखना है कि फ़ालतू के आर्ग्यूमेंट्स ना हो, फालतू की बहस ना हो। और देखिए कहीं कॉन्फ्लिक्ट होता भी इसलिए है कि सामने वाला अपनी बात को लेके बहुत ज़्यादा अड़ा रहता है और उसको लगता है कि भाई जो वो कह रहे हैं वही सही है और हम अपनी बात को लेके अड़े रहते हैं और हमें लगता है जो हम कह रहे हैं वो सही है। अगर हम दोनों ही एक दूसरे के नज़रिए को समझने की कोशिश करें, एक दूसरे के व्यू पॉइंट को समझने की कोशिश करें, तो काफ़ी हद तक ये मसले सॉल्व हो जाएंगे। और अगर you know आपको भी लगे कि ऐसी कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज़ हैं तो ज़रूर एक बारी ट्राई करें कि आप सामने वाले के नज़रिए को समझें। और देखिए अगर आप समझेंगे तो सामने वाला भी ज़रूर कोशिश करेगा और किसी हद तक इस कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज़ को आप कंट्रोल कर सकते हैं, या मैं कहूँगी कि इस कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज़ को आप किसी लेवल पे कम कर सकते हैं। और देखिए बोट का कार्ड कहता है मनी और prosperity through an inheritance, winning और विंडफॉल। तो देखिए फाइनेंशियली चीज़ें अच्छी हो सकती हैं और कुछ लोगों के लिए इनहेरिटेंस से रिलेटेड भी कुछ मसले थे, कुछ इश्यूज़ थे, तो उससे रिलेटेड भी चीज़ें किसी लेवल पे बेटर होती हुई दिख रही हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है शोलिन मास्टर और ये कार्ड कहता है be graceful in movement and action. तो देखिए जो भी आप कर रहे हैं, कह रहे हैं, बोल रहे हैं, थोड़ा सा आपने ध्यान रखना है, थोड़ा सा आपने कॉशियस और अलर्ट रहना है। और देखिए दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि slow and steady wins the race. तो आपने किसी भी चीज़ के लिए इम्पल्सिव नहीं होना, जल्दबाजी नहीं करनी। और देखिए वैसे भी पर्सनल फ्रंट के लिए कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड है, तो फिर से मैं कहूँगी कि थोड़ा सा आप ख्याल रखें, थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी कि आप अटेंटिव रहें कि फालतू के आर्ग्यूमेंट्स ना हो, फालतू की बहस ना हो। देखिए ऐसा करके भी आप इस वीक की एनर्जीज़ को बेटर कर पाएंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए कार्ड है कैप्रिकॉन और इसके हिसाब से सैटरडे का दिन आप लोगों के लिए सिग्निफिकेंट रह सकता है। And blue, indigo and navy blue colours आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।